Hello guys, welcome back to again I tech Hindi YouTube channel. मेरा नाम है ध्रुविन। आज की इस ब्रांड video में बात करने वाले कि how to customize control center on iPhone in iOS 18। Recently Apple ने iOS 18 के अंदर बहुत ही सारे नए फीचर्स के साथ Control Center में भी बहुत ही सारी चीज़ को ऐड किया गया है। तो आज की इस ब्रांड video में बात करने वाले कि Control Center को कैसे customize करेंगे। सबसे पहले तो iphone की टॉप राइट कॉर्नर से आपको स्वाइप डाउन करके Control Center को ओपन करना होगा। Control Center को ओपन करने के बाद जैसे होम स्क्रीन को आप एडिट करना चाहते हो तो आप प्रेस एंड होल्ड करके रखते हो, वैसे ही आपको Control Center में कहीं भी जगह पे प्रेस एंड होल्ड करके रखोगे तो आपको यहाँ पे प्लस आइकॉन मिल जाएगा। जैसे ही आप प्लस आइकॉन पे टैप करोगे तो आपकी Control Center को यहाँ पे एडिट करने का ऑप्शंस मिल जाता है। फॉर एग्जांपल आपको यहाँ से कोई भी कंट्रोल को रिमूव करना है तो आपको सिंपली उसी कंट्रोल के माइनस आइकॉन पे टैप करना होगा। ये तो बात हो गई कोई भी कंट्रोल को रिमूव करने के लिए, बट स्टिल उसी के साथ साथ आपको यहाँ पे कोई भी कंट्रोल्स को रीसाइज करना हो तो कैसे करोगे, तो यहाँ पे ग्रैबर करके एक ऑप्शन है, उसके ऊपर प्रेस एंड होल्ड करके आप ड्रैगिंग आउटसाइड इनसाइड करोगे तो ऑटोमेटिकली इसकी साइज इंक्रीज डिक्रीज हो जाएगी। उसी के साथ साथ आपको और भी कंट्रोल्स को यहाँ पे ऐड करना हो तो सिंपली आपको ऐड अ न्यू कंट्रोल पे टैप करना होगा। यहाँ पे न्यू कंट्रोल गैलरी ओपन हो जाएगी। यहाँ से जो कंट्रोल को ऐड करना चाहते हो उसको सिलेक्ट करके ऑटोमेटिकली आपके Control Center में आ जाएगा। इसी तरीके से आप iOS 18 के अंदर Control Center को इजीली customize कर सकते हो। I hope आपको video pasand aaye तो please hamari channel को subscribe, Instagram को फॉलो kar dena ऐसी अमेजिंग टिप्स एंड ट्रिक्स के लिए। Thank you so much, take care, bye bye.